Good morning guys, Maharana Pratap की ऑनलाइन क्लासेस में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था राष्ट्रपति की शक्तियाँ। हमने दिखा था दो प्रकार की शक्तियाँ होती है, सामान्यकालीन शक्तियाँ अथवा अधिकार, और दूसरी जो होती है आपातकालीन शक्तियाँ। अभी हम डिस्कस कर रहे हैं राष्ट्रपति की सामान्यकालीन शक्ति अथवा अधिकार। इसमें पहला है कार्यपालिका अथवा प्रशासनिक शक्तियाँ। संविधान के अनुच्छेद तिरपन के अनुसार राष्ट्रपति जो होता है संघीय कार्यपालिका शक्ति का प्रमुख। इसका मतलब राष्ट्रपति जो होता है वह संघीय कार्यपालिका का प्रमुख होने के नाते अपने जो अधीनस्थ अधिकारी जो होते हैं, अधीनस्थ अधिकारी कौन से हैं, जिसमें हमने कहा था कि राष्ट्रपति के अलावा उपराष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, केंद्रीय जो मंत्रिपरिषद है और महान्यायवादी, ये सारे राष्ट्रपति के अधीनस्थ पदाधिकारी कहा, कहा जाता है इन्हें। ये सारे व्यक्ति मिलकर केंद्रीय कार्यपालिका जो है उसका संचालन करते हैं। जैसा हमने कहा था कि राष्ट्रपति जो होते हैं वो संवैधानिक प्रमुख होते हैं। संविधान के हिसाब से हमारे देश का प्रमुख जो है वो राष्ट्रपति है। इसलिए संवैधानिक प्रमुख होने के नाते भारत के जितने भी प्रशासनिक कार्य जो होते हैं वह सब राष्ट्रपति के नाम से होते हैं। अगर विदेशों से किसी प्रकार की हमारी कोई डील होती है, कोई समझौता होता है, तो वो भी राष्ट्रपति के नाम से ही होंगे, क्योंकि राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख है। वास्तव में इन सारी शक्तियों का इस्तेमाल जो है वो प्रधानमंत्री करते हैं। इस वजह से वास्तविक प्रमुख जो है हमारे देश के वो प्रधानमंत्री हैं, लेकिन संवैधानिक प्रमुख कौन है तो राष्ट्रपति हैं। सेकंड हमारा महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति व पदच्युति, मतलब कौन कौन से ऐसे अधिकारी हैं जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और कौन कौन से अधिकारी हैं जिनको उनसे उनके पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति भारत के संघ के अनेक महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति करता है, जैसे प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री की सलाह से अन्य मंत्री, राज्यों के राज्यपाल, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जज होते हैं उनकी, महालेखा परीक्षक, संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य तथा विदेशों में राजदूत। कौन कौन से अधिकारियों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? एक तो प्रधानमंत्री। अब प्रधानमंत्री किसको नियुक्त करेगा राष्ट्रपति, इसका एक पूरा प्रोसेस है। लोकसभा के इलेक्शन में जिस पार्टी को सबसे ज्यादा सीट्स मिलती है, यानी कि जिसको बहुमत वाली पार्टी कहा जाता है, तो लोकसभा में बहुमत दल के नेता जो होते हैं उसको राष्ट्रपति जो है वो प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करते हैं और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्री जो होते हैं उनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। सभी राज्यों के राज्यपाल यानी कि गवर्नर वो भी राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को भी वो ही नियुक्त करते हैं। महालेखा परीक्षक और संघीय लोक सेवा आयोग के सदस्य और उसके अध्यक्ष की नियुक्ति और विदेशों में राजदूत यानी कि जो एम्बेसडर हैं, उनकी नियुक्ति भी भारत के राष्ट्रपति करते हैं। अगला है शासन संचालन संबंधी शक्ति। इस संबंध में उसके द्वारा विभिन्न प्रकार के नियम बनाए जा सकते हैं। वह संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, सर्वोच्च न्यायालय के अधिकारियों व कर्मचारियों की नियुक्ति तथा नियंत्रण व महालेखा परीक्षक की शक्तियों से संबंधित नियमों का निर्माण करता है। मतलब राष्ट्रपति के पास में वो शक्ति है कि वो संसद के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के एक संयुक्त मीटिंग बुला सकता है। मंत्रिपरिषद के सदस्यों के बीच विभागों का वितरण भी उसी के द्वारा किया जाता है। हालाँकि इसमें प्रधानमंत्री की सलाह पर ही राष्ट्रपति जो है वो मंत्रिपरिषद के विभागों का वितरण करता है। वैदेशिक क्षेत्र में शक्ति, भारतीय संघ का वैधानिक प्रमुख होने के नाते, वैधानिक प्रमुख हो या संवैधानिक प्रमुख हो एक ही बात है, तो भारत का वैधानिक या संवैधानिक प्रमुख कौन है? राष्ट्रपति। वैदेशिक क्षेत्र में भारत का प्रतिनिधित्व करता है। वह विदेशों में स्थित भारतीय दूतावासों के लिए राजदूत व कूटनीतिक प्रतिनिधियों की नियुक्ति करता है। जो फॉरेन कंट्रीज में, विदेशों में जो एम्बेसडर जो हैं और जो डिप्लोमेटिक्स जो हैं उसकी नियुक्ति जो है वो भी राष्ट्रपति करता है। और विदेशों के राजदूत व राजनीतिक प्रतिनिधियों के प्रमाण पत्रों को स्वीकार करता है। विदेशों से संधि और समझौते भी राष्ट्रपति के नाम से ही किए जाते हैं। अगर भारत किसी देश के साथ कोई संधि करता है या समझौता करता है तो वो सब राष्ट्रपति के नाम से ही होंगे। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति भारत का संवैधानिक या वैधानिक प्रमुख होता है। सैनिक क्षेत्र में शक्ति, राष्ट्रपति भारत की समस्त सेनाओं का प्रधान सेनापति होता है। यहाँ समस्त सेना का मतलब तीनों सेनाएँ हमारे, जल सेना, थल सेना और वायु सेना। भारत की जो सेनाएँ हैं उसमें तीन कैटेगरी हैं वैसे तो, कौन सी? जल सेना, थल सेना और वायु सेना। इन तीनों सेनाओं का प्रमुख जो होता है या प्रधान सेनापति जो होता है वो भारत का प्रधानमंत्री होता है, किंतु इस अधिकार का प्रयोग वो कानून के अनुसार ही कर सकता है। कानून के अनुसार ही कर सकता है का मतलब राष्ट्रपति प्रधान सेनापति होने के नाते अपनी मर्जी से उस सेना का इस्तेमाल नहीं कर सकता है, उसके हाथ बंधे हुए हैं। प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में कानून बनाने की शक्ति केवल संसद को प्राप्त है। मतलब अगर किसी देश से युद्ध करना है, शांति समझौता करना है या और किसी प्रकार का कोई समझौता करना है तो भारत की संसद ही कर सकती है। अतः भारतीय राष्ट्रपति संसद की स्वीकृति के बिना न तो युद्ध की घोषणा कर सकता है और न ही सेनाओं का प्रयोग कर सकता है। भले ही वो सेना, तीनों सेनाओं का प्रधान सेनापति होता है, लेकिन वो संसद की स्वीकृति के बिना सेना का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। अब बात करते हैं विधायी शक्तियां। भारत का राष्ट्रपति भारतीय संघ की कार्यपालिका का वैधानिक प्रधान तो है ही, उसे भारतीय संसद का भी अभिन्न अंग माना गया है और इस रूप में राष्ट्रपति को विधायी क्षेत्र की विभिन्न शक्तियां प्राप्त हैं। स्टार्ट में हमने डिस्कस किया था कि भारत की संसद जो है वो तीन चीज़ों से मिलकर बनी है वैसे तो, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। इस नाते राष्ट्रपति जो है वह संसद का एक अभिन्न अंग है और इस वजह से उसको कुछ विधायी शक्तियाँ प्राप्त हैं। विधायी क्षेत्रीय, विधायी क्षेत्र का प्रशासन, राष्ट्रपति को विधायी क्षेत्र के प्रशासन से संबंधित अनेक शक्तियाँ प्राप्त हैं। वह संसद के अधिवेशन बुलाता है और अधिवेशन समाप्ति की घोषणा करता है। संसद का जो अधिवेशन होता है उसको बुलाना और उसको अधिवेशन की समाप्ति की घोषणा करना राष्ट्रपति का एक विधायी अधिकार है। वह प्रधानमंत्री की सिफारिश पर लोकसभा को उसके निश्चित काल से पूर्व भी भंग कर सकता है। वैसे लोकसभा जो होती है वो निश्चित समय के लिए चुनी जाती है पाँच साल, लेकिन अगर प्रधानमंत्री की सलाह दी जाए, प्रधानमंत्री सलाह दे तो राष्ट्रपति उसको पाँच वर्ष पूर्व भी भंग कर सकता है। अब तक ऐसा नौ बार हो चुका है, मतलब अब तक लोकसभा जो है वो नौ बार समय से पूर्व भंग की जा चुकी है। संसद के अधिवेशन के प्रारंभ में राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को भाषण देता है। मतलब जब संसद का सत्र शुरू होता है उस समय राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में भाषण देता है। उसके द्वारा अन्य सदनों, उसके द्वारा अन्य अवसरों पर भी संसद को संदेश व उनकी बैठकों को भाषण देने का कार्य किया जा सकता है। राष्ट्रपति के इन भाषणों में शासन की सामान्य नीतियों की घोषणा की जाती है। सदस्य को मनोनीत करने की शक्ति, राष्ट्रपति को राज्यसभा में बारह सदस्य को मनोनीत करने का अधिकार है, जिनके द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला या अन्य किसी क्षेत्र में विशेष सेवा की गई हो। वह लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने लोगों को मनोनीत कर सकता है? बारह लोगों को। कौन कौन से बारह लोग? ऐसे व्यक्ति जो साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में या अन्य किसी विशेष क्षेत्र में जिन्होंने अपनी प्रतिभा दिखाई हो, ऐसे बारह लोगों को राष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा सदस्य के रूप में मनोनीत कर सकता है। और लोकसभा में कितने? दो। दो कौन से? आंग्ल भारतीय। आंग्ल भारतीयों का अगर प्रतिनिधित्व लोकसभा में उचित नहीं है तो राष्ट्रपति जो है वो दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। आंग्ल भारतीय किसको कहते हैं? ऐसे भारतीय जिनका ओरिजिन जो है वो विदेशों से हुआ, मतलब जिनके पूर्वज जो है वो विदेशों से आकर भारत में बसे हैं, उनको आंग्ल भारतीय कहा जाता है। तो इस तरह से राज्यसभा में बारह और लोकसभा में दो, और संसद की बात करें तो बारह प्लस दो यानी कि टोटल चौदह, चौदह व्यक्तियों को राष्ट्रपति के द्वारा संसद में मनोनीत किया जाता है। विधेयक पर निषेधाधिकार का प्रयोग, संसद द्वारा स्वीकृत प्रत्येक विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद ही कानून का रूप ग्रहण करता है। मतलब कोई भी विधेयक है जिसको बिल कहा जाता है, वह संसद में प्रस्तुत किया जाता है। अगर संसद के दोनों सदन उसको पास कर देते हैं तो वो तब तक कानून नहीं बनते हैं जब तक कि उसके ऊपर राष्ट्रपति के सिग्नेचर नहीं हो जाए। वह साधारण विधेयक को कुछ सुझावों के साथ संसद को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, लेकिन यदि वह विधेयक संसद द्वारा पुनः संशोधन संशोधन के साथ या बिना संशोधन के पारित कर दिया जाता है तो राष्ट्रपति को दूसरी बार उसे स्वीकृति देनी होती है। मतलब अगर संसद ने कोई साधारण विधेयक पास किया है और राष्ट्रपति के पास भेजा है तो राष्ट्रपति उसमें अपने कुछ सुझाव दे सकता है। अगर संसद उन सुझावों को मानती है या नहीं मानती है, उसमें कोई संशोधन न करके उसको एज it is वापस भेजती है तो दूसरी बार राष्ट्रपति को उसके ऊपर साइन करने ही है। अध्यादेश जारी करने की शक्ति, जिस समय संसद का अधिवेशन न हो, उस समय राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार प्राप्त है। मान लीजिए कि किसी कारणवश संसद का अधिवेशन नहीं चल रहा है तो उस समय राष्ट्रपति के पास ये शक्ति है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 123 जो है उसको ये शक्ति प्रदान करता है कि वह अध्यादेश जारी कर सकता है। यह अध्यादेश संसद का अधिवेशन प्रारंभ होने के छह सप्ताह बाद तक लागू रहेगा, लेकिन संसद चाहे तो उसके द्वारा आगे इस अवधि को बढ़ाया जा सकता है। वित्तीय शक्तियाँ, राष्ट्रपति प्रत्येक वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में संसद के दोनों सदनों के सम्मुख भारत की उस वर्ष के लिए आय और व्यय का विवरण रखेगा। मतलब एक तरह से बजट प्रस्तुत करेगा राष्ट्रपति जो है वो। उसकी आज्ञा के बिना धन विधेयक और अनुदान मांगे लोकसभा में प्रस्तावित नहीं की जा सकती। वैसे धन विधेयक को सिर्फ़ लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। तो राष्ट्रपति की आज्ञा के बिना धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है। और किसी प्रकार की जो अनुदान है, वो भी अनुदान मांगे, यानी जिसको हम कह सकते हैं कि एक तरह से कोई ऋण माफ़ी है, ऐसा प्रस्ताव अगर लोकसभा में प्रस्तुत करने हैं तो वो भी राष्ट्रपति के परमिशन के बाद ही होंगे। शक्तियाँ, संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता के सिद्धांत को अपनाया गया है। वह उच्चतम तथा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की नियुक्ति करता है। उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्मित न्यायालय की कार्य अवस्था से संबंधित नियमों के संबंध में राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है। राष्ट्रपति को एक अन्य महत्वपूर्ण शक्ति क्षमादान की प्राप्त है। क्षमादान की शक्ति, मान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किसी व्यक्ति को कोई दंड सुनाया गया तो अब वो आगे कहाँ जा सकता है? उसके पास में एक ऑप्शन बचता है राष्ट्रपति के पास में। अगर राष्ट्रपति को लगे कि उसको उचित न्याय नहीं मिला है या उसके साथ किसी प्रकार की कोई गलत हुआ है तो राष्ट्रपति के पास में वो अधिकार है कि वह उस व्यक्ति के दंड को कम कर सकता है। अगर किसी को मृत्युदंड भी दिया गया है तो भी उसको क्षमा कर सकता है, उसके दंड को बदलवा सकता है या उसके दंड को कम कर सकता है। ये शक्ति जो है वो राष्ट्रपति के पास में है और ये इसकी न्यायिक शक्ति है।